हेलो क्लाश मैं आप का मनिश्य डाटा स्मार्ट के इस ओलन प्लेटफॉर्म पे एगवा फिर से सब्सक्राइब करता हूं आज हम लोग माइक्रोशोफ वर्ड का इंश्यर्ट टैब स्टार्ट करने जा रहे हैं कुछ भीडियो में हम लोगोंने कली बड़ ग्रूप स्टार्ट अज्ट करते हैं तो आज हम नया चैप स्टार्ट कर रहे हैं इसारत टैप में हम लोग पढ़ेंगे रहे हैं पेजिन उप्श्न आ रहे कबर पेज ब्लाइक पैज पिश्ब्रेग स्टीजिश क्या है है हम लोग पढ़ क्या रहे है Microsoft Word पढ़ रहे है Microsoft Word कैसा प्रोड़ा में एक वर्ड प्रोशेश्चिंग प्रोडम जिसमें टैपिंग का काम होता है है ले टाइप टैप करते हैं बुझा करते हैं तो जैसे हम लोग कोई करते हैं तो यहां पर पास Microsoft Office ने कुछ पहले से बने बनाएं कवर पेज का हमें फॉर्मिट दिया हुआ है ठीक है अगर आपको लगता है कि हमारी डॉक्यमेंट के कवर पेज फॉर्मिट है तो आप इसको यूज कर सकते हैं क्लिक करके कोई फॉर्मिट आप अप ऐसे क्लिक कर करके यूज कर सकते हैं ठीक है और नहीं तो आप नैक्स पढ़ेंगे हम जिसमें लोग कवर पेज बनाना भी देखेंगे ठीक है तो यहां पर बस आपका यह सिंपल सा फॉमेट आ रहा है बस आपको कुछ नहीं करना है बस अपना डॉक्मेंट इफॉमिशन देना है और हमा डिखेंगे यहां पर हमारा यह रागया ठीक है इसी तरह यहां पर क्लिक करेंगे दॉक्मेंट टायल आरहा है तो जो भी हमारे दॉक्मेंट is container है हम यहां से डॉकमेंट का टैटल देएंगे टैटल हो गया धिक फिस अप टैटल देना है थो तो में अपना इंफोर्मेशन देंगे और हमारा ये कबगर पैज तेयार हो गया इस कबर पेज के यह तो इसके लिए अपास बिजाइन ने दिया हुआ यहां पर देखेंगे कालर् पाएंगे यहां से फॉंट बेगरा चेंज कर पाएंगे देखेंगे तो यहां से हम लोग फॉंट चेंज करते हैं जैसा क्लिक कर देंगे वो अपलाई हो जाएगा ठीक है तो इस प्रेकार से हम लोग कबर पेज यूज कर पाएंगे जो Microsoft Office ने हमें दिया हुआ है ठीक है नेट हूप्शन देखते हैं स्टक्रubaign पास क्या है इंशोर्ट के पेज गर्में ब्लैंक पेज ब्लाइंगब म具त लियूट किया यहां चयहां हमें एक blank page है इसमें कुछ matter में और अग्जेस्ट करने तो जहां blank page चाहिए वहां cursor रखिए और blank page पे click करेंगे और हमें पूरा blank page मिल जाता है इस प्रकार से ठीक है next option देखते हैं हम लोग page break page break, page break क्या करता है कि जैसे हम लोग यहां पे देखेंगे यह हमारा matter है अगर हमने यहां cursor रखा हुआ है ठेक है अगर हमने यहां पे cursor रखा हुआ है और अगर हम space मारते हैं तो क्या होता है cursor right की तरफ move करता है और उसके आंगे जितने भी character हमको लेकि आंग की तरफ जाता है अगर टैब मारेंगे तो भी वही करेगा page break क्या करेगा हम जब page break को use करेंगे तो इस page को break करके cursor हमारा next page पे चला जाएगा इस प्रकार से देखेंगे वहां से matter क्या हो गया next page पे आ गया और जहां पर हमारा cursor था उसके right side में जितने matter थे उससे भी matter को भी लेकर आ गया ठेक है इस प्रकार से पेजब्रेक का shortcut क्यों होता है control enter पेजब्रेक का shortcut क्या होता है control enter ठेक है समझ में आया तो यह हमारा पेजब्रूप खताब